गुड मार्निंग इस्टूडेंट टेस्ट क्वीज में आपका स्वागत है आज के लेक्चर है निर्दसांग जामिती से जिसमें हम समकोडी कक्ष और सरर रेखा का प्रतियोगी परिक्षे से संबंदीद सवाल देखेंगे सिध्धान देखेंगे तो निर्दसांग जामिती म अंतिम में बताएंगे पहले आपको साथ लेक्चर हमने शरर रेखा के उपर दिया हुआ है शर रेखा त्रिभूज चेत्रुभूज इसको पहले देख लेते हैं इसमें कोई बहुत ने स्वाइजिन है तो दुरुभी निर्दसांग होता है जैसे कि यह क्या है समकोडी कार तो यहां से पर लम डालते हैं यह दूरी एक्स होगा यह दूरी वाय होगा और एक होता है धुरुवी निर्दे सांग इसमें क्या है कि एक समकॉणिक अक्षों से दुरियों के अलार पे इसका निर्दे सांग लिया जाता है एक से दूरी को वाय निर्दे सांग लेते हैं एक होता है धुरुवी निर्दे सांग में क्या होता है कि एक इनिसियल रेखा होता है इसी को हम लेते हैं यह जैसे बिंदू पी है सपोस्थ यहां पर यह साथ हंस का कॉंड बना रहा है सपोस्थ इसको मिलाने वाली रेखा तो द्रुवी निर्दसांग में एक इनिसियल रेखा होता है तो कोई भी बिंदु पी है तो और इसको कहा जाता है मूल बिंदु तो मूल बिंदु जो है इसको द्रुवांतर रेखा भी कहा जाता है इससे कितनी दूरी पर है और ये इनिसियल रेखा का रंभी ग्रेखा से कितना जबना रहा है इस अधार पर इस दूराय करते हैं तो इसको लिखा जाता है यह आर है पिस कम ढब बहुत यहाइगा यहार्स थीटाब लिखा लिए जाएगा नेज़गक धे जाएगा और कॉस फिटा यह सांट थीटा ऐसे करके दिया जाएगा मिन्स एक सब्राबर और कॉस थीटा एंड य बराबर और साइन थीटा यदि धुरुवी दिया है कार्ती निर्षांग दिया है तो ऐसे एक से जगे इतना रखना है इसको हल करेंगे तो आर बराबर हमको अंडर रूट सब्सक्राइब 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 नहीं है प्रिपूज में संघानि होते हैं जिनका प्लिसेश नाम होता है सबसे पहले केंदर कर इसे हम की माधिका मत त्रिपूज के तुला हुजुज के गुज़ा के मतार मस्रीत से मिलाने वाली रेखा को dolls ये सब यह सब क्या हो इसको लब केंद्र कहा जाता है परिगत केंद्र का मतलब है भुजां का लम संदी भाजक यह कहीं पर जाकर ऐस से ओर सब्सक्रार करAND जा सकता है उसको यह जलिए फरिगत केंद्र है कि उसका ऑद कोुका संधार सद्धार किये कि इसको इसको इंद्र कहेंगे फिर एक आता है वहिर केंद्र केंद्र यु出來 दू पर रिक व्रियद बनें गई 사람들이 फिर अबलब साओं और पार से करके तौ जएसे यहां पर जेकर बने गए कर और भी तो निकालने क सूत्र कौंपडिर पर निकाला चाहं जा सकता है कि मैं इसके बाद उसका प्रतिषेत मिंदु निकाल लिए परिगत के दिड्रे निकालना है तो इसके लम्शन दीखाजयक निकाल लिए इस प्रकार से निकाला जा सकता है ओए वह ज्यादा असान है सुत्र तो बहुत सारे हो जाते हैं वतलो है किसी खूल्ड किंप में मिल जाता है रहे बाइट रहेएं लिड़ हम इसमें जो जितने भी हम ने केंद्र बताये हमने बतायां केंद्र Σो पीर हमने बताया लंब ए और उसके बता है बहुत केंद्र है बहुत Karaj तो किसी भी त्रिभूज में किसी भी त्रिभूज में ये तीनों किसी भी त्रिभूज में ये तीनों क्या हो जाएंगे सम्रेक हो जाएंगे चाहे त्रिभूज कैसा भी हो त्रिभूज कैसा भी हो कि इसको लेंगे तो रोय का पुर्य हो जाएगा इस सम्धिवाहू में समरेख होगा यह भी सामिल हो जाएगा किसी भी त्रिभोज में यह तीनों सब्रेख होता है और चारों हो जाएंगे एक ही रेखा में फोने सिद्धांक से लाया जा सकता है जैसे दोनों दे दिया इसके एक निरसांग दे दिया तुसरे निरसांग को विभाजन सुत्र से निकाला जा सकता है उसके बाद संभाहु त्रिभूज में संभाहु त्रिभूज संभाहु त्रिभूज है यदि तो सभी संभाहु त्रिभूज हो जाएंगे तो उसको आगे हम चत्र भूज का या कोई बहुत है जिनकी निर्दसान दिया गया हो 5 बूज हो 16 वुज हो उसका निर्द से निकालेंगे जैसे कि त्रिभूज है x1 y1 x2 y2 x3 y3 तो इसका जो छेत्रफल होता है एक बटे दो इसको लिखेंगे x1 y2 माइनस x2 y1 और उसके बाद x को बढ़ाएंगे आगे x2 y3 माइनस x3 y2 प्लस x3 y1 माइनस x1 y3 ऐसे यह त्रिभूच कहो गया ज़िए इसमें विद्व और जूड़ जाता है x4 y4 इनहीं के साथ और जूड़ जाता है तो चत्रफूज बनेगा उसका च्छेत्रफल जो बनेगा वन वाई टू अब इसको जैसे यह तीन बिन दिन से तीन कांबिनेशन बना अब चार बिन दों यह तीनों के साथ यह भी सामिल हो गया तो चार बिन दों जाएंगे x1 y2 minus x2 y1 यह सब ऐसे सेम सेंच चलेगा चलिए लिख देते हैं फिर आ जाएगा x2 y3 minus x3 y2 plus x3 y4 minus x4 y3 plus x4 y1 minus x1 y4 इसी प्रकार एद भू्भूद आता है तो जितने भी भूज़ाई है सब जो सिद्धान है फार्मूला को हमने अभी रिपीट नहीं करेंगे उसको रिपीट करें तरते हैंगे तब कोई घंटा लग जाएगे क्योंकि 78 लेक्चर में कम्प्लीट हुआ है सरर रेका का तो वह आप इसको लेवल में देख सकते हैं फार्मूला को कि यहां पर देखें पहला जो प्रस्ण दिया हुआ है पहला प्रस्ण है जीरो माइनस और जीरो थ्री वर्ग के विप्रित सिर्स हैं तो सेस्ट दो सिर्स ग्याप कीजिए बोला है तो प्रतियोगी परिशे में कोई भी कोश्चन रहेगा वह क्या होगा चैसे पढ़ेंगे त तो आपको पूरा अलाट रहना पड़ेगा अलाट रहना पड़ेगा कि आपको को तुरंद का तुरंद करना है उसको इनलाइज करना है कि क्या है देखा जाए तो जीरो माइनस और जीरो थ्री वायक्ष के बिंदू है वायक्ष के बिंदू है तो इसमें और कुश इधर कर और इसके लंबत होगा वर्ग में जो विकर्ण होते हैं दूसरे को सम्धि भाजित करते हैं इसलिए इसके मध्य बिंदु से दूसरे विकर्ण ऐसे करके चालू होगा और कहा तक जाएगा तो इसका संक्सक्राइब तो कि या यह वह सकते हैं पर मोंत असानी से इसको find किया जा सकता है यदि अक्षपर है तो तो वर्गर के सेस्ट दो सीट से माइनस टूवन और टूवन है आगे हम देखते हैं इसी लगवागर्ण से परधारित है बिंदू माइनस से माइनस बी जीरो जीरो ए बी और इसके रे भी यह समरेख है कि चतुरूहुज बना दें क्या बनाते हैं इसके बारे में हमको जानना है तो फिर से हम क्या करते हैं ऐसे करके एक्सिस बना लेते हैं यहां से यहां तक की दूरी को एमाल लेते हैं और यह दूरी को भी माल लेते हैं यह बी में दिया तो हम एकुरेट तो नहीं जान पाएंगे कहां है लेकिन एक चिक हमारा बेन दू है माइनस و doctor 106 में आ गए मनेस से मतला ले इतना दूरी यहां और माइनस ब्सक्राइब माइनस ब्सक्राइब माइनस यह दो यह यहाँ है ऊ С€ तो सम्रेख है जो दूसरा में जो बिंदू दिया गया है यह सम्रेख है कि इसके बाद देखें इसी पर निर्दसांग पर अधारी तार है कुछ निर्दसांग हम को दिया गया है वह कौन से इसको हमको जानना है गया सकते हैं यह देखिए समकूरी कर्ष बना देते हैं डिस्टेंस फर्मूला से जाना जा सकता है कि वर गहे कि सम चत्रभुजे कि सम आंतर चत्रभुजे लेकिन हमको सिर्फ आइंसर जानना है रूफ नहीं करना है तो माइनस टू टू और इतना दूरी को टू ले लेते हैं ऐसे करके तो माइनस टू टू यह हो गया माइनस टू टू वाइप प्लस और यह फिर दिवाए माइनस टू वन टो एक सम माइनस टू टू और माइनस टू वन तो यह आहां पर आ जाएगा इसके आधे में माइनस टू वन फिर आ जाएगा थ्री माइनस वन एक स्ट्री और वाइ तो यह नीचे आ गया इसमें कुछ मिश्टेक हुआ लिखने में यह माइनस वन होना चाहिए सोरी तब ठीक होगा माइनस टू माइनस वन माइनस टू माइनस टू माइनस वन फिर यह संदा जाएगा उसके बाद आ गया है दो तिसरे नमक्र प्रस्ण है उसका यह आयत बनाएगा इस प्रकार का symmetry जो दिया है a b plus c और b c plus a इसको आपकेर्थ हमें यदि सानी पढ़ेंगे तो बहुत अवसानीच जान सकते हैं इसका छेतर फर निकालेंगे तो 0 आ जाएगा इसका छेतर फर निकालेंगे 0 आ जाएगे इसमें symmetry है तो a b plus c b c plus a ca plus b लिखना भी चाहे हैं तो देख लो एक बटे दो X1 A Y2 माइनस Y3 C प्लस A माइनस A माइनस B X2 मतलब B Y3 A प्लस B माइनस Y2 N माइनस B माइनस C प्लस X3 Y1 B प्लस C माइनस C माइनस A यह इसका च्छे तरफ लह थी इसमें A कट गया इसमें B कट गया इसमें C कट गया 1 अपन 2 AC माइनस AB यह AB माइनस BC इसमें आजाएगा BC माइनस AC तो यह 0 हो गया मतलब यह समरे एक बिंडू है इंसे बने त्रिभूज के छेतर फल 0 है यह है प्रस्निक्रमंग 4 का नेक्स्ट देखते हैं प्रस्निक्रमंग 5 के दो सीर्स है 4, 3, 2, 5 तो तीसरा सीर्स होगा यह थोड़ा लंबा कोश्चन हो सकता है कोई भी एक त्रिभूज है ऐसे करके इसके दो सीर्स है एक है इधर 4, 3 और इधर यह है रिंड 2, 5 तीसरा सीर्स हमको निकालना है जब की लंब केंद्र दिया इस पर डालेगा लंब डालेंगे तो यहां पर कहीं पर एक जगह आएगा लंब केंद्र यह लंब केंद्र हमको दिया है 1, 2 तो तीसरा सीर्स हो जाएगा एच के तो यहां लंब केंद्र होगा यह लंब केंद्र है तो यह दोनों विंदू के द्वारा इसका प्रवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर H minus 1 and BC की प्रमड़ता BC की प्रमड़ता लिखेंगे 5 minus 3 upon minus 2 minus 4 minus 2 minus 4 तो ये 2 upon minus 6 तो minus 1 upon 3 हो गया फिर लिखते हैं AC की प्रमड़ता AC की प्रमड़ता K minus 5 upon H minus minus 2 तो H plus 2 फिर लिखते हैं B की प्रमड़ता B की प्रमड़ता लिखेंगे तो 3 minus 2 upon 4 minus 1 तो ये हो गया 2 upon 3 अब क्या है AD और BC perpendicular है AD perpendicular BC अतलब इन दोनों का गुनन फल को हम minus 1 कर देंगे minus 1 upon 3 K minus 2 H minus 1 equal to minus 1 तो ये minus और ये minus plus हो जाएगा K minus 2 equal to 3 H minus 1 K minus 2 equal to 3 H minus 3 तो 3 H minus K 3 को इधर लाएगे तो 1 हो जाएगा minus 3 इधर आएगा तो 1 हो जाएगा ये पहला एक प्रमड़ता आ अब दूसरा लेते हैं AC AC perpendicular B इन दोनों को लेते हैं 2 by 3 K minus 5 upon H plus 2 equal to minus 1 तो ये 2 इसमें multiply होगा तो 2 K minus 10 और minus 3 इधर जाकर इससे होगा तो minus 3 H minus 6 तो 3 H plus 2 K 10 उधर जाएगा तो 4 हो जाएगा इसके नीचे में इसको लिख देते हैं 3 H minus K equal to 1 और घटा देते हैं तो ये plus ये minus और ये minus होगी पर जाएगा 3 K equal to 3 तो K equal to 1 K equal to 1 इसमें रखेंगे तो H equal to 2 by 3 तो इस प्रकात तीसरा सीर से 2 by 3 and 1 मिल रहा है ये इसका कल्कुलेशन हुआ नेक्स्ट देखते हैं ये इसका सिद्धान्त है आगे देखे है तो कि वन जीरो तो सक्यू वक्र वाइश्क्वर इक्स पर है तो पी क्यूद का बिंदू पर बिंदू पथ निकालना है जैसे तो हमको वन जीरो दिया हुआ है और क्यू जो है हम एच के माल लेते हैं और यह वक्र है इस वक्र पर दुनों है वाइश्कर इक्वर टू एट एक्स मतलब क्या होगा कि अच्छा क्यू बस वक्र पर है पी नहीं है क्यू वक्र पर है पी नहीं है पी बंजरो तो संतोष्ट करेंगा नहीं तो पी अपने इंडिपेंडेंट्ट पाइंट है और एक क्यू है ऐसे जो इस वक्र पर है माली जे वाइश्कर इक्वर टू एट एक्स पर तो इसका यह हम क्यू करेंगा के इसको एक्वर टू एट हो जाएगा वाइक जगा के रखेंगे अब इसका मद्य बिंदू निकालेंगे तो वन प्लस एच अपान टू एड्ट के अपां टू हजाएगा ऑब इसका बिंदु पत निकालना है तो इसी का हमको ओल्फा बीटा मालें लिए वन प्लस एच अपान टू इक्वर टू एक्वर टू ऑन फर टू ए इक्वर टू इक्वर टू अल्फा अब इसमें रख देते हैं लेग आल 8 2 alpha minus 1 तो 4 beta square equal to 8 2 alpha minus 1 तो यह इससे कटेकर तो 2 होगा beta square equal to 4 alpha minus 2 तो इसका बिंदू पत होगा चाहिए ठीक है इसका बिंदू पत हो गया कि नेक्ष्ट देखते हैं कि सात्मा प्रश्ण है पांच एक सरीन वाय पराबर एक परलम तथा अक्षों से पांच एकाई का छेतर फल बनाने वाली रेखा लंबरेखा खींचेंगे तो हम लेक्ष्ड में बता था ये वाय के मिड़ने यहाँ चले जाएगा और बीच के चेंबन बतल जाएगा बराबर लेमड़ यह हो गया अब अक्षों से प्रतिछेद्ण नकलते मतलं अंत अ यह अंतरखन को निकार रहें य जिरो करेंगे तो एक्स लेमडा हो जाएगा और एक्स जिरो करेंगे तो यह लेमडा अपन पाइव हो जाएगा अब इसका च्छेत रफल दिया हुए है लेमडा एक बटे दो गुनित अधार गुनित उचाई बराबर पांच दिया हुआ है तो लेमडा स्क्वेर इक्वल टू 25 बटे 2 तो लेमडा इक्वल टू फ्लस माइनस 5 अपान रूट 2 तो इस प्रकार इसका हो जाएगा एक्स प्लस 5y इक्वल टू प्लस माइनस 5 अपान रूट 2 तो यह लेमडा इसका यह पांचम पच्चेस और भी जाएगा तो लेमडा इक्वल टू फाइगा प्लस माइनस तो समीकरन हो जाएगा प्लस फाइगा एक्वल टू फ्लस माइनस 5 रूट 2 इस रेखा का समीकरन होगा नेक्स देखते हैं है कि पी 1 0 q 00 तथा हार 3 रूट 3 है तो पी qr का अरधक का समीकरन देखे़ है जब 00 अगर जđ्दा आता है तो ने ले लेने ज्यादा अच्छा होता हैाओ अपने हम लेंगे तो इसमें ऊस्कोम यर्धक का सुधर लगा लएंगे यह 00 क्यू क्यों 00 है और यह यह तक थ्री होगा तो association तो ऐसे कर गया इस कोड़ के अर्धक का समिक्रण निकालना है तो एक तरीका यह कि इसका समिक्रण सब्सक्राइब कर देखंदे हैं घुसरा तरीका मुलविंद со से जाने वाली रेखा है कि वार तो इसकी प्रमड़ता निकाल लेते हैं कि वार की प्रमड़ता हो जाएगा तो यह क्या हो जाएगा एक सो बीसंस इसका अर्धक प्रमड़ता निकाले तो साथ है जो हो घृतब अर्धक जो होगा एक मुल बिंदों से जाएगा जीरो जीरो से जाएगा और कितना पौन बनायाँ साठ साठ 120 का पौन बनायाँ तो इसका समिकरन हो जाएगा यह मतलब टैन 120 एकस मैनस एकस जेड़ो तो वाई एक्वल टू माइनस रूट थ्री एक्स हो जाएगा अर्धक समिक्रन पर जाएंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा यह हमने इसका प्रवड़ता निकाला तो साथा या इस रेका का अब इधर साथ है तो इधर टोटल के सम्भाहुत रीभूज है मतलब यह सम्भाहुत रीभूज है और यहाँ पर है टू-1 और यहां भूजा है x plus y equal to 2 तो इसके भुजा की लंबाई ग्याद करना है तो हम इसके द्वारा ये डाले गए लंब की लंबाई को तो निकाल सकने ये इसको संदिभाजित करेगा इसकी भुजा a है तो ये वाला a by 2 ये वाला a by 2 हो जाएगा यहां से इसके डाला गया लंब निकालते हैं तो 2 plus minus 1 minus 2 upon under root 1 square plus 1 square आएगा एक सेक सामने बन है वाय के सामने बन है तो ये हो जाएगा 1 upon root 2 तो ये वाला 1 upon root 2 हो गया तो पैथागुरस प्रमी लगाएंगे तो a square by 4 इसका वरगा करेंगे प्रस इसका वरगा करेंगे 1 by 2 तो इसको इधर ले आते हैं 3 a square upon 4 a square minus 1 by 4 करेंगे तो 1 by 2 तो a square equal to 4 इधर जाएगा तो 2 हो जाएगा अपान 3 तो a बराबर root 2 upon 3 ये हो जाएगा भुजा की लंबाई इसमें क्या निरसांग जाती है मैं आपको सुत्र पता है तो कोई भी चीज बहुत असानी से बन सकता है दस्वा प्रशन देखते हैं दस्वा में चार चार देखाएं दिया गया है इससे बने समांतर चेत्र भूज का छेत्र फल निकालना है हमको दस्वा हम इसमें ऐसा दिया हुए तो कोईने टेक्स बना लेंगे तो ज़्यादा अच्छा है दिखिए क्या है AX प्लस माइनस BY प्लस माइनस C इक्वल 0 तो AX प्लस BY प्लस C इक्वल 0 ये रेखा 1 हो गया AX प्लस BY माइनस C इक्वल 0 तो रेखा 3 AX माइनस BY माइनस C इक्वल 0 ये रेखा 4 अब इसको हम प्लॉट करते हैं देखें ये अप्छों से जो काटेगा उसको देख लेते हैं तो ये जो रेखा AX प्लस BY और AX प्लस BY होने को वज़े समानतर होगा इसका जो X निरसान्तों को गा X 0 करेंगे तो Y माइनस में और Y 0 करेंगे तो X B मैनस में aगा C अपान एकी दूरी पर दुनों oss B दूटरी पर काटेंगे C अपान ए स्षरी, X C अपान B और X C अपाने होगा अलग-अलग दूरी होगा एक्स अक्ष पर काठेगा हूँ, माइनस C अपाने और 0 और Y अक्ष पर इसको मान लेते हैं तो यह हो जाएगा 0 माइनस C अपान B ऐसे करके, यहां से यह रेखा ऐसे जाएगा उसके बाद जब AX प्लस B वायत इसके समानतर जाएगा य अक्षा को फिर से ची उधर जाएगा तो इतने दूरी उपर में आएगा और यह इतने दूरी इधर आएगा ऐसे करके इसके दूसरी रेखा हमको ऐसे नहीं लेगा यह समांतर चत्रुभुच का उसके बाद इसमें लेते हैं एक्स माइनस बी वाए तो वाइ जिरू करेंग और दूनों माइनस है तो एक्स प्लस में रहेगा ऐसे तो यह समांतर चत्रुभुच बना जिसका विकाण यह है यहउसका विकाण यह जिरू है तो समांतर चत्रुपुच का चेट्रफल होता है हाफ D10D2 हाब D1 D2 मतलब D1 D2 उसके विकर्ण की लंबाई है तो यह हो जाएगा 1 by 2 एक विकर्ण हो जाएगा यहां से C by A इधर से इधर सी बे यह तो 2 C by A और दूसरा ही विकर्ण हो जाएगा 2 C by B इधर सी बाई B इधर सी बाई B तो 2 C by B एक टू कड़ गया 2 C स्क्वेर अपाने भी इसका छेत्र रफल प्रापता हुआ सिर्फ यह यह एंसर जानना है तो पॉर्णे टेक्सिस का यूज करेंगे तो बहुत सब्सक्राइग कोस्चन इजी हो जाते हैं इसी प्रकार का दो लंबवत रेखा से एक बिंदू की दूरी का योग दूरी का योग एक है तो उसका बिंदू पाथ होगा मतलब वो बिंदू कैसे होगा तो देखें बिंदू जो होगा बिंदू को हम मान लेते हैं एकस वाई बिंदू है और दू कोड़ने टेक्सिस हम एकस और वाई मा हैं दो लूकेछा से बिंदू की दूरी बोला है तो कि लंबत रिखा से बिंदू की दूरी कि इसमें क्या है लंबत रेखा से ail स्वेश्गाइं लेंगे अच्छ दूरी कयों बोला है दूरी निससे कोई वड्येवल पॉइंट हम एक्स वाई लेंगे तो एक्स अक्षे से दुरी एक्स हो जाएगा और इनका यह उपफल एक है भुला है तो क्या हो जाएगा एक्स धन वाई बराबर एक लेकिन यह दूरी में क्या है कि हम कहीं पर भी ले सकते हैं दूरी तो तो प्लस माइनस कुछ भी हो सकता है इधर भी यह बिंदू होगा तो भी इतना ही दूरी पे य आएगा तो इसको हम ऐसे करके जर्ल में जो है किसी भी कोड़ीये किसी वी चत्रधांस में हम ले सकते हैं बनना लिख करके माड़ाफ एक्स माड़ाफ वाइकोल टुवन या एक्स प्लस वाइकोल टुवन एक्स माइनस वाइकोल टुवन माइनस एक्स प्लस वाइकोल टुवन एंड माइनस एक्स माइनस वाइकोल टुवन तो अभी जैसे बना थे हम वन वन से जाने वाला ऐसे करके बनेगा ऐसे इसका बिंदू पत्र आगे का कॉस्चन देखते हैं प्रसने क्रमांग बारा हुआ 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 हे Я जो रखायो हुआ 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 है किये छी प्रतिश्यद में फ्रमांग मॉनदू का में Cornelis सब्सक्राइब कि इनका प्रतिश्य बिंदू का एक संग निकालेंगे वह पुर्णांख में प्राप्त होगा तो यह प्लस प्लस ती रख देते हैं 3x4 mx प्लस 1 इक्वल टू 9 3x प्लस 4mx प्लस 4 इक्वल टू 9 एक्स कमल लेंगे तो 3 3 प्लस 4m इक्वल टू 5 4 इधर आएगा तो एक्स इक्वल टू 5 3 प्लस 4m यह ऐसा हमको मिला तो एक्स पुर्णांग कब होगा उसको देखते हैं तो एक्स पुर्णांग होने के लिए या तो इधर 1-1 हो जाए या यह 5-5 हो जाए एक्स में से हम 3-5 हो जाएगा तब भी पुर्णांग है या तो यह 5 हो जाएगा या तो यह –5 हो जाएगा तो एक्स के पुर्णांग होने के लिए यह कंडिशन है तो सब में से हम 3 minus कर देते हैं, इधर 3 है तो 4 am equal to 3 minus करेंगे तो यह minus 2 हो जाएगा, यह minus 4 हो जाएगा, 3 minus करेंगे तो यह 2 हो जाएगा और यह minus 8 हो जाएगा, उसका 4 से भाग देते हैं, तो minus 2 upon 4, minus 4 upon 4, 2 upon 4, minus 8 upon 4, तो यह minus 1 by 2 minus 1 1 by 2 तो तो aim के 2 मान है, aim के 2 पुनांक मान है जिसके लिए x, 1 सब तो 4 जग़े पुनांक हो रहा है, लेकिन उसके लिए aim का 2 पुनांक मान, minus 1 को मिर रहा है aim के पुनांक मान 2 है यह हुआ बारभा फ्रसन next देखते हैं तेरवा फ़लन कॉस X, कॉस X ब्लस 2- कॉस स्क्वेर एक्स प्लस 1 का ग्राफ ये फ़लन दिया हुआ है तैरवा में इसका ग्राफ क्या होगा इसको कॉस X कॉस X प्लस 2- कॉस X एक्स प्लस 2 भाइन अब इसको सिंप्लिफाए करना है हमको इसको simplify करना है, हमको simplify करना है, तो जैसे इसको भी 1 के term से मिलाते हैं, जैसे यह है cos x, इसको लिख सकते है, cos x plus 1 plus 1, ऐसे, इसको लिख सकते है, cos x plus 1 minus 1, minus cos square x plus 1, तो cos square a minus cos square b equal to cos a plus b cos a minus b equal to cos square a minus sin square b ऐसा होता है यह आ गया है इतना a है इतना b है तो इसको हम दिख सकते हैं cos square x plus 1 minus sin square 1 minus cos square x plus 1 तो यह जो fallen fx है यह कटा तो minus sin square 1 तो यह क्या है constant fallen है इसमें एक सकमान नहीं है एक सकमान नहीं है लेकिन क्या है fx एने x बराबर है यह तो y x के समानतर y x के समानतर सरर देखा है यह जो यहाँ से जाएगा ठीक है एक सक परिभासी था इसका इसलिए y कमान कुछ भी रखें एक सकमान वही मिलते रहेगा तो यह तो यह क्या समानतर हमको सरर रेखा मिलेगा आगे देखते हैं प्रश्न कमान चबदा वन टू से किस दिशा में रेखा किची जाए कि वन टू से रिखना है और एक स्प्लस वाई एक्वल टू फोर से प्रतिशेद करेगा तो इसकी दूरी रूट्स रूट्स पांथ रित यह सरा रेखा का जो सम्मित रूप है उसका है डारेक्ट पढ़ने से पता चलता है इसकुल लेबल में लेक्चर दिये थे एक्स माइनस एक्स डेस अपां कॉस थीटर एक्वल टू वाई-वाई-डेस अपां साइन थीटर इक्वल टू आर उस पर अधारित है क एक दो से हमको खिचना है माने जे थीटर की दिशा में एक सब्सक्राइब बनाते हुए तो इस रेखा से उसकी दूरी 6 अपां रूट 3 होगा यह हो जाएगा एक्स माइनस 1 अपां कॉस थीटर एक्वल टू वाई-2 अपां साइन थीटर एक्वल टू दूरी है रूट 6 पां 3 कॉस थीटर आजाएगा और वाई-पॉल निकालेंगे तो मैंने यह इधर पहले जायागा फिर माइनस टू जायागा तो टू प्लस रूट 6 अपां 3 साइन थीटर हो जाएगा अब इसमें रख देते हैं अच्छे इसमें आर भी आया चार के लगत लिखेंगे यह एक तो को सिटै डू प्लस रूट 6 अपां 3 सामिटेटर एकवल टू 4 वन और THE या तो जायगा तो जो फोरम पर साइन थीटर पहले को ट्रांस्वर करेंगे 4-3 1 फिर यह 3 को ट्रांस्वर करेंगे तो 3 और सिकश करते हैं अब बलस साइन थीटर एकवल टू तो 3 कौण। भ串ोव सीथ॥ बुणा कर देते हैं वन अपां रूट वन अपां रूट टू번 को तो यह हो जाएगा कॉस थेटा कॉस पैंटारीस जनरास इतार शाइन तफूरस कॉस A-B का फार्मूला लगा देंगे और यह कितना हो जाएगा इसमें का रूट 2 निकला गए रूट 2 तो नीचे में तो 2 आ जाएगा इसमें कि रूट 3 से 3 कटेगा तो रूट 3 बाइ 2 हो जाएगा यह बन गिया कॉस A-B और यह रूट 3 बाइ 2 है मतलब कॉस 30 डिग्री तो थ नेक्स्ट है 15 यह भी थोड़ा कांप्लिकेटर दिख रहे है त्रिभूज के तीनों सीर्स दे रिया है त्रिभूज के तीनों सीर्स दिया हुआ है 1 1 A B 4-2 and C 55 और C से A के अंतर संद्धिभाजक मनें इसके कोण का अंतर संद्धिभाजक हम लेते हैं यह कोण को बराबर में यह D है माली जे अब इस पर लंब का समिकरन इस से इस पर लंब डालने इसको आगे बढ़ाते हैं इस से इस पर ऐसे लंब डालेंगे तो इसका समिकरन हमको निकालना है इसका समिकरन हमको निकालना है कि बिंदु निकाला जा सकता है है इस त्रीभुज में किसी कॉर्ड का संधु भाजक होता है किसी कोड का बनाने वाली भुजा को अनुपाक में होता है मेंगेंज बीडी अपान सिड्य यह जो अनुपात है इन दुनों रेखाओं के अनुपात के बराबर है A B upon A C के तो A B का दूरी हो जाएगा minus 2 minus 1 का square means minus 3 का square and 4 minus 1 तो 3 3 का square तो यह 3 root 2 आ गया और A C हो जाएगा 5 माने 4 root 2 हो जाएगा 5 minus 4 4, 5 minus 4 4 तो under root 4 square plus 4 square तो equal to upon में 4 root 2 हो जाएगा तो यह 3 upon 4 में divide करेगा इसको इस अधार पर हम D का निर्द सांग निकालते हैं D का निर्द सांग निकालेंगे तो 3 into 5 plus 4 into 4 upon 7 and 3 into 5 plus 4 into minus 2 upon 7 तो D के निर्द सांग हो गया 15 और 61 बटे 7 और 15 इनाड तो 1 31 बटे 7 और 1 दीए को निर्द सांग हो गया तो अब क्या करते हैं हम AD की प्रपरता निकाल लेते हैं फिर AD की प्रपरता निकालेंगे तो यह इसको तो A D की प्राओरता वन माइनस दो माइनस वाइंद जिरो हो गया नीचे कुछ भी रहे तो C की प्राओरता क्या हो जाएगा इसका लम् रहा है तो व« पांजिरो» हो जाएका लेक पांज लेक्षा लिख दे हैं वाइशमिंटै तो यह 0 हो जाएगा एक समाइनस 5 विपल टू 0 अब देखे इसकी प्रमड़ता 0 है तो उसकी लंब रेखे प्रमड़ता इंफिनिटी हो जाएगा में इस वन अपन जीरो हो जाएगा तो एक समाइनस 5 करके आ जाएगा यह नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं यह था 15 16 बिंदू एक दो से जाने वाली प्रकास की रन एक सक्ष के बिंदू ए से परावर्तित होकर बिंदू 53 से गुजरती है तो एक नेरसांग निकालना है प्रशनकमांग 16 यह एक सक्ष है एक दो से जाने वाले यह एक दो है मान लो एक दो से प्रकास की रन एसे गया और यह बिंदू ए है इससे परावर्तन का नियम का पालन करेगा तो जितना कोड़ पे आया है उतने कोड़ पे यह ऐसे परावर्तित हो जाएगा और यह एक सक् तो ऐसे करके परावर्थन का नियम का पालग करेगा 53 से गुजरता है 53 से गुजरता है यह तो हमको एक निर्शांग निकालना है यह यह निर्शांग को मालेते हैं और एक निरजद्दां को एकष्वाई मानने अच्छे industry मानें और चैसे है तो एक से जिरू मानेंगे अब क्या होगा कि ये पूर्ण को एदि मैं Cite मानूं गा तो यह ठीक हो जाएगा इसलिए कि यह ठीक हर आल्फह तो दुनों मिलके 39 अबिए alpha है तो यह भी theta plus alpha होगा, इधर theta plus alpha 90 है, तो यह भी theta हो जाएगा, तो इसको माल लेता हूँ P और इसको माल लेता हूँ Q, तो PQ की प्रमड़ता, PQ की प्रमड़ता क्या हो जाएगा है? 10 theta बराबर, 10 theta बराबर हो जाएगा, 3 minus 0 upon x minus 5, और पीए की प्रमड़ता क्या होगा इधर से थीटा बना रहा है तो 180 आ जाएगा 10 180 माइनस थीटा देखे ये रेखा योदि थीटा कुण बना रहा है तो ये रेखा एक सक्षा से इधर से थीटा बना रहा है तो इधर से 180 माइनस थीटा बना रहा है और यह PA की प्रमड़ता हो जाएगा 2-0 upon 1-x तो यह क्या होगे 10-10 theta हो जाएगा minus 10 theta equal to 2 upon 1-x 10 theta की value रख जेते हैं minus 3 इसमें यह minus 3 upon x minus 5 equal to 2 upon 1-x इसको इधर लाएंगे तो minus 3 plus 3x equal to 2x minus 10 तो 2x इधर आया तो x और यह आजाएगा कुछ में यह तो पोजिटिव यह पोजिटिव आना चीए एक से की बेलू एक से की बेलू positive आना चीए इसमें थोड़ा सा x minus 5 अच्छा x2 minus x 3 minus 0 लिया तो 5 minus लेना था यह x2 minus x y2 minus 5 अच्छा 5 minus x होगा 5 minus x होगा 5 minus x होगा तो यह हो जाएगा minus 2x यह प्लस हो जाएगा तो इधर 5x हो जाएगा इधर 13 तो x equal to 13 upon 5 मैंने यह बिंदू जो है 13 upon 5 0 करके है जो बिंदू A है यह वह प्रस्नक्रमांग 16 प्रस्नक्रमांग संतर समांतर चत्रभुज की विकर्ण यह और इसकी अनुदीस है तो वह होगा च्छे सिंपल है सत्र जो है एक समांतर चत्र भुज की एक स्प्लस 3y equal to 4 and 6x minus 2y equal to 7 दिया इसको स्प्लस 3y special condition है समझतर भुज जरूर हो जाएगा विकर्ण एक दूसरे के विकर्ण समान है कि भुजा समान है यह नहीं हो रहा है प्रश्ने करमान का ठारा विच्दों 1 जीरो न्यों 2 cos theta 2 sin theta को बिलाने माली रेखा को 2 अनुपाथ तीन में विभाजित करता है उसका बिंदूपत हुचा है तो पहले तो दो अनुपात तीन में विभाजित करने माला इसका इससे मल्डिप्लाइब होगा तो फोर कॉस्ट थीटा प्लस थ्री अपान फाइब एक से निर्दसांग हो गया इसका इससे करेंगे तो 4 Sin Theta plus 0 3 into 1 किये थे यह 3 into 0 करेंगे अपान 5 यह हो गया इसका निर्दसांग जिसका हमको बिंदूपत निकालना है तो बिंदूपत निकालना है तो इसके थीट को mm वाए यह एफ्हेड थीड-ीच कॉल थीटा कर जोड़ेंस तो यह सिक्ष्टिन सइन सक्षेरीट थीटा इक्वल टू 5-3 का स्क्रेर प्लस 5y का स्क्रेर तो यह 1 हो जाए गया 16 कॉमन आगा ते इधर 16 हो गया यह हो गया 25x स्क्रेर 15 15 तीस एक्स धन 9 25y स्क्रेर ऐसे इसका समिक्रन आ गया इसमें xy का पद नहीं है और एक्सवर वाइवर के गुणांग समान है इसलिए वरीत है यह हो गया 25x स्क्रेर 25y स्क्रेर और आगे जाकर के वरीत के लेक्षर अटेंड करेंगे तो समझ में आ जाएगा क्योंकि बिंदू कर पूछा है तो यह जो कुश्चन है आपको आगे वरीत का लेक्षर जब सुन इसलिए आगे हम देखते हैं कुछ इसमें और कोश्चन शिर्फ सुत्र परदारित है अक्षो का परिवर्टन कस्पर परिवर्टन कैसे होता है उसको द graph अग्षों का परिवर्तन देखी ऐसा यह मूल बिंदू है 00 अच्छों का परिवर्तन का जो कोश्चन है यह सिद्धान पर अच्छे तो दूसरे जग़े उठा के ले जाएंगे तो क्या होगा जैसे एक कोई बिंदू पी है जिसका निर्दस्तां के एक्सवाय है हमारे जो मूल अक्ष है उसके एक्सवाय मूल अक्ष है इसके रिस्पेक्ट में तो यहां से यहां तक की दूरी एक्स हो जाएगा और यहां से यहां तक की दूरी वाय हो जाएगा यह दूरी एक्स और यह दूरी वाय हो जाएगा अब यदि अक्षों को उठा करके किसी अल्फा विटा मैंने उसके मूल बिंदू को अल्फा विटा पर ले जाएं ऐसे करके यह अल्फा विटा पर हमने ले गया मूल बिंदू को यदि अल्फा विटा पर प्रतिस्थापित कर दिया जाए तो इस पी के निर्दसान के किया होगा देखिए यह on पत यह यह जैका निर सांग यह जोग यह में और यह चैनल स्योच प्लॉस violence और य से एक्स माइनस अलफ़ा नाए निर्सान वाइ बीटा करके निकाला जा सकता है जैसे परिवर्तन के लिए जैसे दे दिया कि वैसी समीकरंट भी पूछा जा सकता है उसमें आपको समीकरंट पूछेगा तो भी उसको आप बना सकते हैं हैं जैसे की वॐरीत का सभी पस्कूरान सभी रखलेते हैं 5x gay फ्लस 4y equal to 3-1 इसका समीकर सभीकर नो है यदी मूल वू बिंदो को है मूल बिंदो को यहीं हम ले जाते हैं चाहर तिन पे इसका समी corner कैसे होगा तो मूल रे जब 4-3 पर ले जाएंगे तो x की value हो जाएगा x equal to x dash plus 4 and y की value हो जाएगा y dash plus 3 इसको इसमें रख देते हैं 5 into x dash plus 4 plus 4 into y dash plus 3 plus 3 equals 0 तो यह वह जाएगा 5 x dash plus 20 plus 4 y dash plus 12 plus 3 equals 0 तो 5 x dash plus 4 y dash 20 15 plus 35 तो देखे इसमें दोनों में क्या है दोनों समीकरण में एक चीख खास है कि एक सरवाय का गुणांक नहीं बदला मानि एक रेखा जो खीज देंगे तो हम अक्षो को कहीं बेर उठाके ले जाएं एक सक्षा से तो उतना ही बनाएगा कोण तो प्रमणता चेंज नहीं होगा उसका जो अंतक्खंड वो चेंज होगा एकुनतन चेंज होता है अक्षोन का रुपांत्रन एक जगा से दूसरे जगा को दौनों एकसिस को ले जाना पर्पंडिकुलर एक दूसरी पांत्रन होता है जिसमें घुणन है अपर को घुणन कहाता है तो घूणन में क्या होता है कि मूल बिंदू वहीं पे रहेगा और इसको किसी कौण से ऐसे घुमा दिया जाएगा ऐसे करके इधर एकस है इधर वाय है अब यह थीटा कौण से इसको घुमा दिये थीटा कौण से घुमा देंगे तो जो नए निर्दसांग मिलेगा कोई भी तो पी का पीप है पुराने निर्दसांग एकस अ धिद्स ओता है जो होता है एकश कॉस T यहीप सु लस्फा गन which ऐस जो होता है झाल आउड इस कटी प्लस वाए कॉस थीटा माँ पाएक करके निकाला जा सकता है तो इस प्रकार क्या हुआ हुए अभी सदस्ट हम नें सरर रेखाव रक्षों का बारे में प्रतियोगी लेबल का ये लेक्चर देखा हम आगे हम देखेंगे फिर वरीत बगरा के बारे में धन्यवान